श्री शिवाय नमस्तुभ्यम भक्तों। तो आज के इस वीडियो में हम आपको पंडित PradeepJimishra के बताए गए एक बहुत ही उपयोगी उपाय को करके दिखाने वाले हैं फोटो के साथ। और हमारे चैनल पे आपने देखा होगा बहुत सारे फोटोज के साथ हम कोशिश करते हैं आप लोगों को पंडित Pradeepji के उपाय बताने के लिए और समझाने के लिए। तो ध्यान से समझिएगा, ये उपाय उनको करना है भक्तों जिन जो नया मकान लेना चाह रहे हैं या नया मकान बनवाना चाह रहे हैं। तो ये उपाय उनके लिए, कोई प्लॉट अगर आप खरीदना चाह रहे हैं, कोई प्रॉपर्टी ले रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं इस टाइप से, तो आपको ये छोटा सा एक उपाय है जो कि विश्वकर्मेश्वर महादेव का नाम लेते हुए आपको करना है। तो आपको चाहिए क्या, सबसे पहले ये देख लीजिए। सबसे पहले आपको चाहिए पीला चंदन, जो आज जो कि नॉर्मल सबके घर के पूजा घर में होता ही है, ठीक है। तो पीला चंदन ले ले थोड़ा सा, और पांच बेलपत्र चाहिए आपको। पांचों बेलपत्र ध्यान रखिए कि अच्छे बेलपत्र ले, कटे फटे बेलपत्र ना ले ले। अब करना क्या है वो ध्यान से समझिएगा। पांचों बेलपत्र के ऊपर आपको या तो बीच वाली पत्तियों पे आप ओम लिख दें, या नहीं तो टीका लगा दें। टीका समझ रहे हैं ना, ये गोल सा जैसे हमने अभी टीका लगा के दिखा रहा हूं। आप तीनों पत्तियों पे, पांच बेलपत्र हैं, आपको सारे पत्तियों पे आपको ऐसे करके टीका लगा देना है। तो जब ये आप पूरे पे सब पे कंप्लीट कर देते हैं तो उसके बाद आपको क्या करना है, शिवलिंग यानी शिव मंदिर जाना है। शिव मंदिर, अब आपका सवाल होगा कि शिव मंदिर हमें कब जाना है, या तो सोमवार को चले जाएं तो सबसे अच्छा महादेव का दिन है ही, या नहीं तो आप किसी भी दिन जाके पूजा कर सकते हैं, ठीक है। तो सोमवार को जाएं तो बहुत अच्छी बात है, सोमवार को आप जाके सुबह या शाम में पूजा कर सकते हैं। शिवलिंग के पास जैसे ही आप जाते हैं तो ये शिवलिंग देख रहे हैं, लिंग शिवलिंग भगवान जो है महादेव जी का, तो यहाँ पे आपको क्या करना है, वो पांचों बेलपत्र पे जो चंदन लगे हुए हैं तो उसे अगर चिपकाएंगे आप तो यहाँ पे वो चंदन के अच्छे से चिपक जाएंगे। तो वो जैसे चिपकते हैं तो आपको पांचों के पांचों बेलपत्र इस पे चिपका देने हैं। जैसे आप पांचों बेलपत्र चिपका रहे हैं तभी आपको विश्वकर्मेश्वर महादेव जी का नाम लेना है, उनसे प्रार्थना करनी है कि आपने नया प्लॉट ले रहे हैं, नया मकान ले रहे हैं, तो जो भी परेशानी है वो सारी तकलीफें दूर हो जाए। आप लोगों को पता होगा कि विश्वकर्मेश्वर महादेव का नाम भगवान शिव का तब पड़ा था जब भगवान शिव ने गणेश जी को गज का सर लगाया था, ठीक है। तो ये उपाय मैंने आपको पंडित PradeepJimishra के बताए गए उपाय से देखकर समझकर समझाने की कोशिश किया हूं। अगर आपको वीडियो उपयोगी लगी और समझ में अच्छे से नहीं आया तो कमेंट करके बताइएगा। उपयोगी लगी तो अपने दोस्त और फैमिली मेंबर के साथ जरूर शेयर करें, जिससे उनको भी इस उपाय का लाभ मिल सके। और कमेंट में श्री शिवाय नमस्तुभ्यम और हर हर महादेव लिखना बिल्कुल ना भूलिएगा।